Hello friend, this is Sanjay Sankhyan and you are watching HPnotifications by Sankhyan. दोस्तों, NPS employees के लिए एक गुड न्यूज़ ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की नोटिफिकेशन के बाद पंजाब सरकार ने भी जो, अ, 2009 की नोटिफिकेशन को इम्प्लीमेंट करने का नोटिफिकेशन जारी कर दी है। अब हिमाचल गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज़ की भी आस जगी है और मैक्सिमम NPS employees ये जानना चाह रहे थे कि ये 2009 की जो नोटिफिकेशन थी सेंट्रल गवर्नमेंट की या जो पंजाब ने जब इम्प्लीमेंट की है ये क्या है, इसके बारे में मैं आपको, अ, जस्ट ओवरव्यू देना चाहूँगा। 5 मई 2009 को सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक ऑफिशियल मेमोरेंडम जारी करते हुए 7 पॉइंट पे एक लेटर जारी किया था। इसको एक एक पॉइंट को मैं आपके साथ यहाँ डिस्कस करना चाहूँगा कि ये 2009 का लेटर क्या था। इसमें ये बताया गया था, जो पॉइंट 1 था कि एक एक चार के बाद जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ थे उनके लिए एक नई pension scheme, new pension scheme implement कर दी गई थी। उसके पॉइंट 2 में बताया गया था कि एक एक चार के बाद जो, अ, गवर्नमेंट employees NPS scheme में आ गए थे उनको ये जो बेनिफिट थे, एक रिटायरमेंटल बेनिफिट पेंशन और जो, अ, इनवैलिड पेंशन और रिटायर, फैमिली पेंशन, ये नहीं मिल रही थी। इस तीसरे और चौथे पॉइंट में ये बताया गया था कि, अ, उनके एम्प्लॉइज़ की, अ, बेनिफिट को देखते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक high level task force H L F, H L T F एक high level task force constitute करी थी, जिसको बोला था कि 2 पॉइंट पे वो अपनी रिकमेंडेशन दें। 2 पॉइंट क्या थे कि अगर सर, कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉइज ड्यूरिंग सर्विस जो है वो डिसेबल हो जाता है या उनकी डेथ हो जाती है तो उनको क्या-क्या बेनिफिट जो है वो दिए जा सकते थे। इसमें पॉइंट नंबर 5 में ये बताया गया है कि on the recommendation of the high level task force सरकार ने ये जो है दोनों ही चीज़ें इम्प्लीमेंट करने का निर्णय ले लिया है और इन्होंने पेंशन रूल में अमेंडमेंट करते हुए 4 पॉइंट इसमें और ऐड कर दिए हैं। अब ये 4 पॉइंट क्या हैं? 4 पॉइंट में ये बताया गया है कि retirement from service on invalidation not attribute to the government duty, यानी कि अगर कोई किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ को जो इनवैलिड हो जाते हैं, इनवैलिडेशन का मतलब ये है कि अगर, अ, इंजरी की वजह से वो वहाँ पे ऑफिशियल ड्यूटी करने के लायक नहीं रहते हैं तो सरकार उनको रिटायरमेंट कर देती है और उसमें जो उनको क्या मिलेगा। परंतु ये जो, अ, इनवैलिडेशन है, ये जो इंजरी हुई है, ये सरकारी काम न करते हुए, अ, ऑफिस वर्किंग आवर के बाद हुई है, उनको क्या मिलेगा? उनको मिलेगी इनवैलिड पेंशन जो रूल 38 और 49 जो सेंटर, अ, सिविल जो पेंशन रूल है 1972 उसके तहत इनको, अ, जो है वो इनवैलिड पेंशन मिलेगी और साथ में रिटायरमेंट ग्रेच्युटी मिलेगी रूल 50 के तहत। और जो दूसरा है, अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की सर्विस करते करते उनकी डेथ हो जाती है, परंतु ये सर्विस की वजह से ना होके किसी और कारण से नेचुरल डेथ से, नेचुरल रीजन से उनकी डेथ होती है, तो उनको क्या मिलेगा? उनको उनके फैमिली की, फैमिली को फैमिली पेंशन जो रूल 54 के तहत मिलेगी और जो उनको साथ में डेथ ग्रेच्युटी मिलेगी जो रूल 50 के तहत जो पेंशन रूल था। अब तीसरा जो और चौथे पॉइंट पे ये बताया गया है कि अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की अगर इंजरी या जो काम पे करते हुए कुछ ऐसी बीमारी लगी या जो इंजरी हुई काम करते करते, अगर वहाँ पे डिसेबल हो गए तो उनको क्या मिलेगा, या उनकी डेथ हो जाती है वहाँ पे तो क्या मिलेगा, ये पॉइंट नंबर तीन और चार में बताया गया है। इसमें बताया गया है कि अगर काम करते करते बीमारी की वजह से या किसी इंजरी की वजह से गवर्नमेंट एम्प्लॉइज डिसेबल हो जाते हैं तो उनको डिसेबिलिटी पेंशन मिलेगी कौन से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पेंशन रूल के तहत, और अगर साथ में उनको क्या मिलेगा, रिटायरमेंट ग्रेच्युटी जो रूल 50 पेंशन रूल के तहत मिलती है। तो मीन्स दो चीज़ें मिलेगी, एक तो उनको डिसेबल पेंशन मिलेगी और दूसरा क्या मिलेगा, ग्रेच्युटी मिलेगी। अब चौथा जो पॉइंट है इसमें बताया गया है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की अगर सरकारी काम करते हुए उनकी डेथ हो जाती है तो उनको क्या मिलेगा, एक तो मिलेगी एक्स्ट्राऑर्डिनरी पेंशन, फैमिली पेंशन मिलेगी जो पेंशन रूल के तहत, और दूसरा उनको मिलेगी death gratuity as as per centre civil pension rule 1972। मतलब मैं अगर इसको लमसम बोलूँ तो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की चाहे सरकारी काम करते हुए या ऑफिशियल ड्यूटी के बाद भी अगर उनकी इंजरी होती है तो उनको भी पेंशन मिलेगी और साथ में उनको ग्रेच्युटी मिलेगी। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की डेथ हो जाती है सरकारी काम करते हुए या सरकारी काम करते करने के वर्किंग आवर के बाद भी, तब भी उनको जो है वो उनके फैमिली को फैमिली पेंशन मिलेगी। अब जो पॉइंट छः और सात ये जो इन्होंने इसमें बताया गया है कि कमेटी ने ये भी रिकमेंड किया था और कमेटी के रिकमेंडेशन को मानते हुए इन्होंने भी इसमें नोटिफिकेशन में ये बताया है कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को आ, सरकार की तरफ से जो कंट्रीब्यूशन दिया जाता था टेन पहले टेन परसेंट था अब फोर्टीन परसेंट है, वो पैसा एम्प्लॉइज़ को सरकार को रिफंड करना पड़ेगा। मीन्स अगर इनवैलिड पेंशन वो लेना चाहता है तो जो सरकार ने कंट्रीब्यूशन दिया था फोर्टीन परसेंट आज की डेट में दे रहे हैं या पहले टेन परसेंट था, वो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ सरकार को रिफंड करेगी विद इंटरेस्ट। और जो अगर फैमिली पेंशन कोई लेना चाहते हैं फैमिली वाले, तो फैमिली वाले भी जो सरकार का कंट्रीब्यूशन था उसको वापस करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ अब इसी नोटिफिकेशन को पंजाब सरकार ने भी इम्प्लीमेंट कर दिया है। अब NPS employees जो हिमाचल सरकार के हैं वो उनकी भी आस हिमाचल गवर्नमेंट से जगी है और हम सब NPS employees सरकार से ये मांग करते हैं कि जैसे पंजाब सरकार ने इसको इम्प्लीमेंट किया है, हिमाचल के NPS employees के लिए भी इसको बहुत जल्दी इम्प्लीमेंट किया जाए। इन्हीं शब्दों के साथ keep watching HP notification by Sankhyan. जय हिंद, जय हिमाचल।